Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, SELECT IAS के ghatna chakra पूर्वावलोकन की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम geography के Top 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके 69th bpsc के प्रीलिम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो ghatna chakra के थ्रू हम यहाँ पर अपने रिवीजन को कंप्लीट करेंगे, इसीलिए आपको इस सीरीज़ को कंटिन्यू फॉलो करना है डेली बेसिस पर। डेली आपकी क्लास आएंगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ से आपका सामान्य भूगोल स्टार्ट हो जाता है। भूगोल यानी कि geography को आपको दो पार्ट में बांटकर पढ़ना है। आपको World Geography को कवर करना होगा और इंडियन geography को अलग से कवर करना होगा। तो दोनों को ही हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। आज की क्लास में हम World Geography, विश्व का भूगोल डिस्कस करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, विश्व के भूगोल में सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा सौरमंडल का भाग नहीं है? तो इसका सही आंसर है डी, निहारिका। आपको याद रखना है, सौरमंडल सोलर सिस्टम का भाग कौन-कौन होता है? तो क्षुद्र ग्रह सौरमंडल का भाग होता है, ग्रह सौरमंडल का भाग होता है और धूमकेतु भी सौरमंडल का भाग होता है, जबकि निहारिका सौरमंडल का भाग नहीं होता। तो आपसे यही पूछा गया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए सौरमंडल का निर्माण लगभग 4.6 बिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। सौरमंडल में सूर्य जो कि एक तारा है और ऐसे खगोलीय पिंड सम्मिलित होते हैं जो गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा उससे जुड़े रहते हैं। इनमें ग्रह, बौने ग्रह, प्राकृतिक उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्काएं, धूमकेतु और खगोलीय धूल आदि शामिल है। तो आपने यहाँ पर देखा सौरमंडल में क्या सब शामिल होता है, जबकि निहारिका सौरमंडल का भाग नहीं होता। दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने, वैज्ञानिक जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, कौन थे? तो ये थे आपके कोपरनिकस। आपको याद रखना है दोस्तों, कोपरनिकस वे वैज्ञानिक थे जिन्होंने सर्वप्रथम खोज की थी कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। देखिए, 1514 ईस्वी में एक हस्तलिखित पुस्तक लिटिल कमेंट्री में कोपरनिकस ने उस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था जिसमें कहा गया था कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र में है तथा पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। उल्लेखनीय है कि छठी सती शताब्दी ईस्वी के प्रसिद्ध भारतीय खगोलविद वराह मिहिर ने इससे लगभग 1000 वर्ष पूर्व ही यह बता दिया था कि चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है और पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है।
तीसरा क्वेश्चन है आपका, हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो इसका सही आंसर है डी, 25 करोड़ वर्ष। तो हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को लगभग 25 करोड़ वर्ष का समय लगता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए सूर्य हमारी आकाश गंगा के अनेक तारों में से एक है। गैलेक्सी में स्थित प्रत्येक तारा इसके केंद्र की परिक्रमा करता है। केंद्र के निकट के तारों को केंद्र से दूर के तारों की अपेक्षा परिक्रमा में कम समय लगता है। सूर्य गैलेक्सी के केंद्र से अपेक्षाकृत दूर है। गैलेक्टिक केंद्र से लगभग सात पॉइंट चौरानवे के पी सी या पच्चीस पॉइंट आठ सौ छियानवे हजार प्रकाश वर्ष की दूरी तथा आठ सौ अट्ठाईस हजार किलोमीटर प्रति घंटा गति के कारण सूर्य को एक परिक्रमा करने में लगभग बाईस पॉइंट पाँच से पच्चीस करोड़ वर्ष लगते हैं। परिक्रमा की यह अवधि ब्रह्मांड वर्ष कॉस्मिक ईयर कहलाती है। अतः निकटतम विकल्प आपका डी यहाँ पर सही होगा। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? इसका सही आंसर है बी 88। देखिए इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के अनुसार अंतरिक्ष में कुल 88 तारामंडल हैं, जिसमें से अधिकांश को दक्षिण गोलार्ध से ही देखा जा सकता है। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह है, तो इसे बोलते हैं सप्तऋषि। तो सप्तऋषि तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं, आपको याद रखना है। देखिए ध्रुव तारा का संकेत सप्तऋषि तारामंडल से प्राप्त होता है। सिक्स्थ क्वेश्चन है आपका, ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है वह है, तो वह ग्रह है आपका बी बुध। तो बुध एक ऐसा ग्रह है जिसका कोई उपग्रह नहीं है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सौरमंडल में केवल दो ग्रह बुध मरकरी और शुक्र वीनस का कोई उपग्रह नहीं है, तो आपको इन दोनों को ही याद रखना है। मंगल के दो उपग्रह होते हैं, नेपच्यून के चौदह ज्ञात उपग्रह हैं जिनमें ट्रिटोन एवं मेरिड प्रमुख हैं। इन नाम को भी आपको जरूर याद रखना है। देखिए नेपच्यून के चौदह ज्ञात उपग्रह हैं जिनमें ट्रिटोन और मेरिड प्रमुख हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है। वर्ष 2006 में इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने प्राग सम्मेलन में प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से बाहर कर दिया था। सातवां क्वेश्चन है आपका, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो सही आंसर है बी शुक्र। आपको याद रखना है सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह शुक्र है, जिसका माध्य तापमान लगभग चार सौ चौंसठ डिग्री सेल्सियस है। आठवां क्वेश्चन है आपका, इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? सही आंसर है सी शुक्र वीनस को। तो इवनिंग स्टार शुक्र वीनस ग्रह को कहा जाता है। देखिए, शुक्र ग्रह को सुबह का तारा मॉर्निंग स्टार और शाम काल का तारा इवनिंग स्टार कहा जाता है तथा मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है। बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, जबकि शनि वलों से युक्त ग्रह है। तो इन पॉइंट्स को आपको अच्छे से याद कर लेना है क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नौवां क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी तक पहुंचने के लिए सूर्य से चला प्रकाश कितना समय लेता है? तो यह लगभग आठ मिनट का समय लेता है। देखिए, सूर्य से चला प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट उन्नीस सेकंड का समय लेता है। इन विद्युत चुंबकीय ऊर्जा तरंगों का वेग एक लाख छियासी हजार मील प्रति सेकंड होता है, इसीलिए सी विकल्प यहाँ पर आपका सही होगा। दसवां क्वेश्चन है, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगता है लगभग, तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ग्यारहवां क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी परिक्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका विवादित है, इसीलिए इस क्वेश्चन पर आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। बार-, बारहवां क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक रहती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, तेईस डिग्री अक्षांश के पास। तो पृथ्वी पर मरुभूमि it means कि मरुस्थल होने की संभावना तेईस डिग्री अक्षांश के पास ज़्यादा रहती है। तेरहवां क्वेश्चन है आपका, एक प्रभावी कोरियोलिस बल किस कारण होता है? सही आंसर है बी, पृथ्वी के घूर्णन के कारण। तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण ही प्रभावी कोरियोलिस बल होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, धरातल पर प्रवाहित हवाओं की दिशा वायु दाब तथा पृथ्वी की घूर्णन गति द्वारा निर्धारित होती है। पृथ्वी की अक्षीय गति से उत्पन्न विक्षेपक बल के कारण हवाओं की दिशा में विक्षेप हो जाता है। इस बल की खोज जी जी कोरियोलिस द्वारा किए जाने के कारण इसका नाम कोरियोलिस बल पड़ा। इस प्रकार दिए गए विकल्पों में से एक प्रभावी कोरियोलिस बल का कारण पृथ्वी का घूर्णन है। चौदहवां क्वेश्चन है आपका, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बृहस्पति। तो बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सौरमंडल में आकार की दृष्टि से ग्रहों का क्रम इस प्रकार है। तो सबसे बड़ा ग्रह आपका बृहस्पति जुपिटर होता है। बृहस्पति के बाद शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध होता है। तो ये आकार की दृष्टि से सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह आपका बृहस्पति है। पंद्रहवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे कम है? सही आंसर है डी, शनि। तो शनि ग्रह का घनत्व सबसे कम होता है। सोलहवां क्वेश्चन है, शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो सही आंसर है सी, 29.5 वर्ष। इसको आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में कितना समय लेता है? सही आंसर है ए, 84 ईयर्स, 84 वर्ष का समय लेता है। अठारहवां क्वेश्चन है आपका, जियोडेसी वह विज्ञान है जो संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पृथ्वी के आयाम की माप से। देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपका सिक्सटी सेवन्थ bpsc के प्रीलिम्स में 2022 में पूछा गया था, इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। देखिए, जियोडेसी पृथ्वी के तीन मूलभूत गुणों को सटीक रूप से मापने और समझने का विज्ञान है। ये गुण है पृथ्वी का ज्यामितीय आकार, अंतरिक्ष में पृथ्वी का अभिविन्यास और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र। इसके साथ ही यह समय के साथ उपयुक्त गुणों में परिवर्तन का भी अध्ययन करता है। इस प्रकार जियोडेसी वह विज्ञान है जो पृथ्वी के आयाम की माप से संबंधित है। उन्नीसवां क्वेश्चन है आपका, किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है। सही आंसर है ऑप्शन डी, प्रधान मध्य रेखा। देखिए, प्रधान देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय देशांतर रेखा या ग्रीनविच देशांतर के नाम से भी जाना जाता है। यह रेखा इंग्लैंड के ग्रीनविच स्थित रॉयल ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से होकर गुजरती है। शून्य अंश देशांतर पर स्थित इसी रेखा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मानक समय का निर्धारण किया जाता है। 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, इंटरनेशनल डेट लाइन के नाम से भी जाना जाता है। प्रधान मध्य रेखा निम्नलिखित देशों से होकर गुजरती है। आपको ये भी याद रखना है कि कौन-कौन से देशों से प्रधान मध्य रेखा होकर गुजरती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं United Kingdom, France, Spain, Algeria, Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana और अंटार्कटिका दक्षिण ध्रुव। तो इन सब देशों से होकर प्रधान मध्य रेखा गुजरती है। बीसवां क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा खींची जाती है। सही आंसर है सी, प्रशांत महासागर से होकर। तो इसको आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन महाद्वीप क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सही आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे बड़ा द्वीप क्षेत्रफल के अनुसार अफ्रीका है। देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, जिसमें से अफ्रीका यहाँ पर दिए गए आ, महाद्वीपों में से सबसे बड़ा द्वीप था। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। देखिए विश्व में कुल सात महाद्वीप हैं, जिनमें से एशिया क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में आपको एशिया नहीं दिया गया था, इसीलिए हमारा सही आंसर यहाँ पर अफ्रीका था।
बाईसवां क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? तो सही आंसर है ऑप्शन सी अफ्रीका। अफ्रीका महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं। देखिए प्रत्येक महाद्वीपों में देशों की संख्या यहाँ पर दी गई है। अफ्रीका में 54 कंट्री हैं, यूरोप में 51 कंट्री हैं, एशिया में लगभग 50 देश हैं, उत्तरी अमेरिका में 23 कंट्री हैं और दक्षिणी अमेरिका में आपकी 12 कंट्री हैं। तो इनको भी थोड़ा आपको ध्यान में रखना है। 23 क्वेश्चन है, सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई वाली सीमा वाला देश है? तो सही आंसर है बी चिली। आपको याद रखना है चिली सर्वाधिक उत्तरी दक्षिणी अक्षांशीय लंबाई सी-, वाली सीमा वाला देश है। 24 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में सर्वाधिक द्वीप हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सबसे ज्यादा द्वीप हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ इन देशों में द्वीपों की संख्या दी गई है। तो ये इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया के बाद फिलीपींस, मालदीव और क्यूबा आते हैं। 25 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा द्वीप क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? सही आंसर है ए बोर्नियो। आपको याद रखना है बोर्नियो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा द्वीप है। ये सिक्सटी फोर्थ BPSC के प्रीलिम्स 2018 में आपसे पूछा गया था, तो आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। 26 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से सीमा रहित सबसे बड़ा देश है? तो सही आंसर है सी जापान। तो जापान सीमा रहित सबसे बड़ा देश है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट 27 क्वेश्चन है, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप है? तो सही आंसर है बी होन्सु। आपको याद रखना है जापान मुख्यतः चार द्वीपों होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू और क्यूशु का समूह है। उपयुक्त चारों द्वीपों में होन्सु सबसे बड़ा द्वीप है। जापान की राजधानी टोक्यो इसी द्वीप पर स्थित है। 28 क्वेश्चन है आपका, ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का भाग है? तो सही आंसर है ए डेनमार्क। ग्रीनलैंड क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का बृहत्तम द्वीप है, it mean सबसे बड़ा द्वीप है। ग्रीनलैंड डेनमार्क के अधीन है। नूक ग्रीनलैंड का सबसे बड़ा एवं राजधानी नगर है। नूक की समुद्र तल से ऊंचाई 1 से 3 मीटर तक है। 29 क्वेश्चन है आपका, महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो सही आंसर है option B A Wegener. Wegener के द्वारा महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी को दिया गया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी आपकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ा आपको पता होना चाहिए। तो महाद्वीपीय बहाव का सिद्धांत वैगनर द्वारा विकसित किया गया था। वैगनर के अनुसार लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले पैंजिया का विभाजन आरंभ हुआ। पैंजिया पहले दो बड़े महाद्वीपीय पिंडों लोरेशिया और गोंडवाना लैंड क्रमशः उत्तरी व दक्षिणी भूखंडों के रूप में विभक्त हुआ। इसके बाद लोरेशिया व गोंडवाना लैंड धीरे-धीरे अनेक छोटे हिस्सों में बंट गए जो आज के महाद्वीप हैं।
तीसरा क्वेश्चन है आपका, आग्नेय चट्टानों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सही आंसर है ऑप्शन सी, वे क्रिस्टलीय तथा अक्रिस्टलीय दोनों ही होती हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। देखिए ये रॉक्स से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो आग्नेय चट्टानें इग्नियस रॉक्स पिघले मैग्मा के ठंडा एवं ठोस होने से बनती हैं। ये रवेदार होती हैं, परतें नहीं पाई जाती हैं, पूरा जीवाश्म भी नहीं पाए जाते हैं। तो ये इसकी विशेषताएं हैं जो आपको ज़रूर याद रखनी है। आग्नेय चट्टानों का संबंध प्राय ज्वालामुखी क्रिया से होता है। पानी का प्रवेश बहुत कम होता है। थर्टी वन क्वेश्चन है आपका, अवसादी शैलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सही आंसर है ऑप्शन सी, ये शैलें स्तरों में निक्षेपित होती हैं। चलिए देखते हैं अवसादी शैलों सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में। तो अवसादी शैलों का निर्माण अवसादों के एकत्रीकरण के फलस्वरूप होता है। इनमें जीवाश्म फॉसिल्स पाए जाते हैं, परतें भी पाई जाती हैं, किंतु ये शैलें रवेदार नहीं होती हैं। तो अवसादी शैल सेडिमेंट्री रॉक्स की विशेषताओं को आपको यहाँ पर जरूर याद रखना है। थर्टी टू क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कथन एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में है? देखिए पहला कथन है आपका एस्कर क्रूड बेडेड बजरी और रेत की लकीरें हैं, तो ये आपका जो कथन है ये बिल्कुल सही है। दूसरा कथन है ड्रमलिन ज़्यादातर बोल्डर और मिट्टी के बने होते हैं, ये कथन भी आपका सही है। तीसरा कथन है अंडे की टोकरी स्थलाकृति एस्कर युक्त इलाकों की विशेषता है, ये कथन आपका यहाँ पर गलत हो जाता है। और चौथा कथन है आपका, जबकि एस्कर ग्लेशियरों की धाराओं द्वारा निर्मित होते हैं, ड्रमलिन ग्लेशियर की क्रिया से उत्पन्न होते हैं, ये कथन आपका सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका सही हो जाता है, एक, दो और चार कथन आपका यहाँ पर सही है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। थर्टी थ्री क्वेश्चन है आपका, माउंट एटना है, सही आंसर है सी, एक ज्वालामुखी। तो माउंट एटना एक ज्वालामुखी है। माउंट एटना एक सक्रिय ज्वालामुखी है, एक्टिव वोल्केनो है, जो इटली के सिसिली द्वीप के पूर्वी तट पर स्थित है। तो ये भी आपको याद रखना है, माउंट एटना ज्वालामुखी कौन सी कंट्री में है और कहाँ पर है। इसकी सर्वोच्च ऊंचाई तीन हज़ार तीन सौ पचास मीटर होती है। थर्टी फोर क्वेश्चन है, मोना लोआ उदाहरण है, सही आंसर है ए, सक्रिय ज्वालामुखी का। तो मोना लोआ सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है और यह मोना लोआ हवाई द्वीप जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका में है, तो हवाई द्वीप संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी है मोना लोआ। थर्टी फाइव क्वेश्चन है आपका, वर्ष दो हज़ार चार के हिंद महासागरीय भूकंप तथा उससे परिणामित सुनामी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है?
तो आप यहाँ पर, आपको यहाँ पर बताना है कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, दिया गया है। देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर जो सी कथन है वो सही नहीं है, जो कि लिखा है वर्तमान अनुमानों के अनुसार भूकंप जनित सुनामी ने समुद्र में डूब गई अनगिनत लाशों के अतिरिक्त 50 लाख से अधिक लोगों को मौत के घाट उतारा। तो ये कथन आपका यहाँ पर सही नहीं था, इसीलिए ये सही आंसर आपका हो जाएगा। काफ़ी पुराना क्वेश्चन है तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। 36 क्वेश्चन है आपका, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? तो इसका सही आंसर है बी, नवीन मोड़दार पर्वत। विश्व की सबसे ऊंची चोटियां नवीन मोड़दार पर्वतों में पाई जाती हैं, इसको आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। 37 क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सही आंसर है ऑप्शन बी, एंडीज पर्वत श्रृंखला। विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत श्रृंखला है। देखिए एंडीज पर्वत श्रृंखला दक्षिण अमेरिका की प्रमुख व विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। इसकी लंबाई लगभग 7200 किलोमीटर है। रॉकी पर्वत, रॉकीज पर्वत उत्तरी अमेरिका की प्रमुख वलित पर्वत श्रेणी है। इसकी लंबाई लगभग 4800 किलोमीटर है। हिमालय पर्वत दक्षिण एशिया में भारत के उत्तरी सिरे पर स्थित है और इसकी लंबाई लगभग 2500 किलोमीटर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। 38 क्वेश्चन है आपका, कोकोस प्लेट किन के मध्य पाई जाती है? सही आंसर है ऑप्शन ए, मध्य अमेरिका तथा प्रशांत प्लेट। कोकोस प्लेट मध्य अमेरिका तथा प्रशांत प्लेट के मध्य पाई जाती है, इसको आपको याद रखना है। 39 क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका का रस्ट बाउल निम्नलिखित में से किस प्रदेश से संबंधित है? सही आंसर ऑप्शन ई यहाँ पर आपका हो जाएगा। देखिए रस्ट बाउल या रस्ट बेल्ट संयुक्त राज्य अमेरिका का उत्तर पूर्वी क्षेत्र है। यह लौह उत्पादन करने वाला आर्थिक क्षेत्र है। इसमें Illinois, Indiana, Michigan, Ohio, Pennsylvania का क्षेत्र शामिल किया जाता है। इसमें ग्रेट लेक्स प्रदेश, पिट्सबर्ग प्रदेश आदि शामिल हैं। अतः एक से अधिक विकल्प यहाँ पर आपके सही हो जाएंगे। चालीसवां क्वेश्चन है आपका, किलिमंजारो है एक। तो किलिमंजारो क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ए, वोल्केनो। किलिमंजारो आपका एक प्रकार का वोल्केनो है। देखिए किलिमंजारो पर्वत तंजानिया के उत्तर पूर्वी भाग पर स्थित है। इसका पूर्व नाम कैसर विल्हेम स्पिट्ज था। यह एक आग्नेयगिरी या ज्वालामुखीय पर्वत है, तो ये आपको याद रखना है। 41 क्वेश्चन है, गोबी का मरुस्थल कहाँ है? तो गोबी का मरुस्थल ये आपका चीन में है, इसको आपको अच्छे से याद रखना है। देखिए 42 क्वेश्चन है आपका, जोहान्सबर्ग विख्यात है। तो सही आंसर है ए, स्वर्ण खनन हेतु। जोहान्सबर्ग स्वर्ण के खनन के लिए प्रसिद्ध है। देखिए जोहान्सबर्ग कहाँ है? तो ये दक्षिण अफ्रीका में है। जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका के गौटेंग प्रांत की प्रोविंशियल राजधानी है। यह सोना और हीरा खनन के लिए विश्व प्रसिद्ध है।
43 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा एक स्थल रुद्ध देश है, लैंड लॉक कंट्री है? तो सही आंसर है ऑप्शन बी हंगरी। हंगरी एक लैंड लॉक कंट्री है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हंगरी स्थल रुद्ध देश है जो Ukraine, Romania, Serbia, Croatia, Slovenia, Austria और स्लोवाकिया से घिरा हुआ है। बेल्जियम की सीमा उत्तर सागर से तथा रोमानिया और यूक्रेन की सीमा काला सागर से मिलती हैं। तो आपको ये बाउंड्री किससे टच करती हैं, इनको ज़रूर ध्यान में रखना है। 44 क्वेश्चन है आपका, इजराइल की उभयनिष्ठ सीमाएं हैं। तो सही आंसर है option A Lebanon, Syria, Jordan और मिस्र के साथ। इजराइल की सीमा कौन-कौन सी कंट्री के साथ टच करती है, तो इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। तो ये कंट्री है आपकी लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र। देखिए इजराइल बेसिकली पश्चिम एशिया का भूमध्य सागर तटीय देश है। इसकी पश्चिमी सीमा भूमध्य सागर से, उत्तरी सीमा लेबनान से, उत्तर पूर्वी सीमा सीरिया से, पूर्वी सीमा जॉर्डन से तथा दक्षिण पश्चिमी सीमा मिस्र इजिप्ट से लगी हुई है। इसीलिए ए विकल्प यहाँ पर आपका सही होगा। 45 क्वेश्चन है आपका, संसार की छत रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी पामीर। संसार की छत पामीर के पठार को कहा जाता है। देखिए पामीर के पठार को विश्व की छत के नाम से जाना जाता है। 46 क्वेश्चन है आपका, पूर्वी समुद्र की स्वामिनी का नाम है। तो सही आंसर है ऑप्शन ए श्रीलंका। तो श्रीलंका को पूर्वी समुद्र की स्वामिनी के नाम से भी जाना जाता है। 47 क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है लगभग, सही आंसर है सी दो तिहाई है। तो पृथ्वी की सतह का दो तिहाई भाग पानी से ढका हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं पृथ्वी की सतह के कुल क्षेत्रफल के लगभग 29% भाग पर स्थल लैंड एरिया है और लगभग 71% भाग पर जल क्षेत्र वाटर एरिया का विस्तार है। 48 क्वेश्चन है आपका, समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान है। तो सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तरी ध्रुव। समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट उत्तरी ध्रुव है, ये आप देख सकते हैं। 49 क्वेश्चन यहाँ पर आपका दिया गया है। दोस्तों 49 क्वेश्चन में आपको महासागरीय कटक की विशेषता बताई गई है। आपको बताना है यह विशेषताएं कौन से कटक के बारे में हैं। चलिए पढ़ते हैं इसको। देखिए 64,000 किलोमीटर लंबाई एवं 2,000 किलोमीटर से 2,400 किलोमीटर चौड़ाई वाला एक कटक उत्तरी एवं दक्षिणी अटलांटिक महासागरीय द्रोणियों के मध्य से गुजरता हुआ हिंद महासागरीय द्रोणी और फिर ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिका के बीच से दक्षिणी प्रशांत महासागरीय द्रोणी में प्रवेश करता है। तो यह कटक कौन सा है? यहाँ पर चार कटक के नाम आपको दिए गए हैं। तो सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यह आपका मध्य महासागरीय कटक की विशेषता है।
पचासवां क्वेश्चन है आपका, गल्फ स्ट्रीम है, तो गल्फ स्ट्रीम सही ऑप्शन आपका यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, एक महासागरीय धारा। तो गल्फ स्ट्रीम एक महासागरीय धारा होती है। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में हमने geography के, World Geography के टॉप, अ, मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस किया है, जो आपके 69th bpsc prelims के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसीलिए आपको इस सीरीज़ को रेगुलर बेसिस पर फॉलो करना है और अच्छे से रिस्पॉन्स करना है कमेंट सेक्शन में। तो फ्रेंड्स आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends, keep watching, please like share and subscribe. Thank you.